और rsi में भी एक पुल बैक आती है। फिर price जो है फोर्सफुली नीचे आता है, rsi उतने फोर्स के साथ नीचे नहीं आता है। ऐसा क्यों होता है? ये बहुत बार हमने ये देखा है कि ये एक लास्ट स्टेज का पैनिक होता है जहां पे जोर से सेलिंग प्रेशर आती है, लेकिन वॉल्यूम बोल दो, rsi बोल दो, इनमें स्ट्रेंथ रहती है, ये उतना इफेक्ट नहीं करते हैं जितना price बहुत जोर से गिरता है, क्योंकि पैनिक में जल्दी से लोग बाय करते नहीं है। rsi divergence, ये divergence क्या होता है? divergence ये होता है कि price अलग भाग रहा है, ऑसिलेटर अलग भाग रहा है, या price अलग इंडिकेट कर रहा है, ऑसिलेटर अलग इंडिकेट कर रहा है। Let's say ये मेरा फर्स्ट पार्ट price है और ये सेकेंड पार्ट rsi है। हमेशा ध्यान रखिए कि मुझे rsi हो या कोई भी indicator हो या कोई भी ऑसिलेटर हो, ये एक सपोर्टिव रहते हैं। एक्शन हमेशा price पे ही लेना है। क्यों? क्योंकि price जो बोलता है, हम ट्रेड किसको करते हैं? price पे करते हैं। हम कभी भी rsi कह के बाय नहीं करते, हम कभी भी ऑसिले कोई ऑसिलेटर, कोई मूविंग एवरेज बाय नहीं करते हैं। हम बाय क्या करते हैं? हम कोई भी स्टॉक कोई price पे बाय करते हैं। इसलिए सबसे वैल्यूएबल price है। और price जैसे अभी क्या कर रहे हैं कि लोअर लो बना रहे हैं, this is low, this is lower low. ये एक डाउ थियरी का पार्ट है। और वैसे rsi जो है इसने क्या किया है कि सबसे पहले 30 के नीचे गया है लो के साथ में, उसके बाद ये भी इसके साथ ऊपर आया है यहाँ पे, और वापस जब ये नीचे गया तो इसके साथ 30 के नीचे नहीं गया, और जब ये घूमा तो यहाँ से ये भी घूम गया। मतलब rsi ने क्या बनाया? हायर लो। दोनों में फर्क आ गया, दोनों ने अपनी डायरेक्शन अभी तक साथ चल रहे थे, चेंज कर ली। ये मुझे एक इंडिकेशन है कि शायद मार्केट यहाँ से घूम सके। तो ये पॉइंट पे मैं जो एक काम नहीं करूंगी वो है कि मैं शॉर्ट नहीं करूंगी। अगर मुझे ये लेवल पे बाइंग में पैनिक आ रहा है तो भले ही मैं बाइंग का वेट कर लूंगी, लेकिन शॉर्टिंग नहीं करूंगी। क्यों? क्योंकि बाइंग स्ट्रेंथ दिख रही है, rsi बोल रहा है मैं नीचे नहीं जाता हूँ। ये ऐसा क्यों होता है? price नीचे आती है, rsi भी 30 के नीचे आता है, फिर price में एक पुल बैक आती है और rsi में भी एक पुल बैक आती है, फिर price जो है फोर्सफुली नीचे आता है, rsi उतने फोर्स के साथ नीचे नहीं आता है। ऐसा क्यों होता है? ये बहुत बार हमने ये देखा है कि ये एक लास्ट स्टेज का पैनिक होता है जहां पे जोर से सेलिंग प्रेशर आती है, लेकिन वॉल्यूम बोल दो, rsi बोल दो, इनमें स्ट्रेंथ रहती है, ये उतना इफेक्ट नहीं करते हैं जितना प्राइस बहुत जोर से गिरता है, क्योंकि पैनिक में जल्दी से लोग बाय करते नहीं है और जब पैनिक में लोग बाय नहीं करेंगे तो सेलिंग प्रेशर जैसे ही आएगा प्राइस बहुत स्पीड से गिरेगी। बट अंदर से स्ट्रेंथ इतनी इनबिल्ट है कि नीचे में कोई बाइंग करने के लिए खड़ा है, हम ऐसा कह सकते हैं। तो ये सिचुएशन पे मैं एटलीस्ट शॉर्ट नहीं करती, लेकिन बाइंग कब करना है वापस, या तो मुझे चार्ट पे कोई पैटर्न मिले या कोई कैंडल स्टिक मिलेगी या फिर मुझे कोई ना कोई बाइंग सिग्नल मिलेगा ऑन प्राइस, तब ही मैं बाइंग करूंगी, just not on based of indicator और ऑसिलेटर।
अगर आप ये वीडियो अब तक देख रहे हैं तो आपका ये जानना जरूरी है कि India में 95% ऑफ द traders लॉस में रहते हैं। trading से पैसे कमाना मुश्किल नहीं है, बट टॉप 5% में आने के लिए सही नॉलेज और trading सिस्टम फॉलो करना जरूरी है, जो आपको एक्सपीरियंस प्रोफेशनल्स ही सिखा सकते हैं। Upsurge.club का technical analysis course आपके trading जर्नी का परफेक्ट स्टार्टिंग पॉइंट है, क्योंकि इसे Jyoti Budhia मैम ने सिखाया है, जिनके पास 37 इयर्स का एक्सपीरियंस है। इस कोर्स में candlesticks, indicators and chart pattern जैसे कई सारे कॉन्सेप्ट्स प्रैक्टिकली कवर किए हैं, which will make you a pro trader. तो आज ही डिस्क्रिप्शन में दी गए लिंक पे क्लिक कीजिए और अपनी trading जर्नी शुरू कीजिए at just 499। Now let's get back to the video.
Because ultimate हम किसको ट्रेड कर रहे हैं? हम प्राइस को ट्रेड कर रहे हैं। पैसा कहाँ से कमा रहे हैं? पैसा प्राइस से कमा रहे हैं। प्राइस बढ़ने से कमाएंगे। rsi बढ़ने से पैसा आएगा मालूम नहीं। कभी-कभी ऐसा होता है कि rsi उधर ही है, प्राइस भाग रहा है। अल्टीमेटली हम जो वेटेज दे रहे हैं ना वो प्राइस को देते हैं। These are all supportive. वैसे भी मैंने अपने 37-38 इयर्स का जो एक्सपीरियंस है Stock market का, इसको बहुत ही नॉमिनल और रीजनेबल रेट में Technical Analysis का एक कोर्स बनाया है Upsurge.club में, अफोर्डेबल बाय एवरीवन। जो इसे डिटेल में समझना चाहता है जरूर सीखें और अच्छे trader बनने की कोशिश करें। मेरी इच्छा यही है कि भाई अगर आप बड़ा प्रॉफिट कमाएं या ना कमाएं वो बाद की बात है, लॉस कम से कम हो तो प्रॉफिट अपने आप आना शुरू हो जाएगा। मतलब प्रॉफिट बढ़ना शुरू हो जाएगा, लॉस कम होना शुरू हो जाएगा, तो एक दिन हम प्रॉफिटेबल trader बन ही जाते हैं। और ऐसा नहीं है कि मैं प्रॉफिटेबल trader हूँ तो मैं सिर्फ, अ, trading करती हूँ, थोड़ी बहुत जो मुझे नॉलेज है वो मैं आप लोग के साथ शेयर करना भी पसंद करती हूँ, इसीलिए तो ये वीडियो बना रही हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं कि प्राइस ने लोअर लो बनाया है और rsi ने हायर लो बनाया है। अब यहाँ की जो फॉल है वो 30 के नीचे लेके आ गई rsi को, फिर एक पुल बैक आया फिर एक फोर्सफुल फॉल आया, लेकिन rsi नीचे नहीं आई। खाली इसी के बेस पे तो मैं बाय नहीं करूंगी ना, because this is not my criteria. Action कहाँ लेना है? price पे। तो मुझे यहाँ पे कोई ब्रेकआउट जैसी चीज मिलेगी तो ही मैं बाय करूंगी, नहीं तो मैं बाय नहीं करूंगी, मैं छोड़ दूंगी। मुझे ब्रेकआउट चाहिए तो मैं एक ये पॉइंट, एक ये पॉइंट, दो को मिला के ट्रेंड लाइन बनाऊंगी और एक ट्रेंड लाइन मैं यहाँ भी बना सकती हूँ rsi पे भी। अल्टीमेटली तो ये भी तो हायर हाइज और higher lows, lower lows, lower highs पे ही बना हुआ है ना। अब यहाँ पे मुझे कहीं भी ओपन लो नहीं दिख रहा है, थोड़ा बड़ा करके देखते हैं, कहीं भी मुझे ओपन लो नहीं दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, तो इसलिए कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है। तो जब कॉन्फिडेंस नहीं आएगा तो मैं सबसे पहले ये सारे बॉटम लाइंस की यहाँ पे एक सपोर्ट लाइन बना लूंगी और अब इसी के साथ चलते जाएंगे और वेट करेंगे कहाँ पे मुझे ओपन लो मिल रहा है। यहाँ पे मुझे ओपन लो मिला है, ठीक है, हम यहाँ पे बाय करेंगे। तो यहाँ पे क्या रेट है? ओपन 83, लो 82.80। हमारा स्टॉप लॉस क्या होगा? 5 रुपीज, बड़ा है ना, तो इसलिए हम शायद थोड़ा और वेट कर लें और एक यहाँ पे भी प्रीवियस स्विंग हाई के साथ में कनेक्ट कर दें। और फिर अब हम यहाँ पे अगर बाय करते हैं 85 पे, या मान लो सेकेंड डे 86.30 पे हमारा ओपन और लो फिर से सेम है और इसके नीचे का स्टॉप लॉस लगा के चलें जो कि 2 या 3 रुपया है। अब rsi भी 50 के ऊपर आ गया है, जो कि मैं हमेशा कहती हूँ कि rsi 50 के ऊपर हो तो अच्छा है। सब चीज़ें मुझे मिल गई, सब मेरे फेवर में हो गया, अब मैं किसका इंतज़ार कर रही हूँ? स्टॉप लॉस यूज़ करेंगे और आगे बढ़ते जाएंगे। लॉन्ग टर्म में अगर हम देखें तो ये स्टॉक इतना अच्छा परफॉर्म किया है कि मज़ा आ गया। लॉन्ग टर्म मीन्स बहुत ज़्यादा लॉन्ग टर्म नहीं, इसे हम सिर्फ 5 या 6 महीने ही कहेंगे। नहीं, लॉन्ग टर्म मतलब बहुत लॉन्ग टर्म नहीं है ये, ये है अगस्त से लेके और जो मुझे यहाँ की भी पीक अगर मैं पकड़ती हूँ तो दिसंबर, मतलब सिर्फ और सिर्फ 4 महीने में या eighty five, eighty six, eighty five, eighty six से लेके अगर मैं इसे यहाँ तक पकड़ लेती हूँ 125 तक भी, मतलब 40 rupees, that works out around 40-50% is not a bad deal. कुछ नहीं करना है, आराम से धीरे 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 एक्शन पे ध्यान रखना है, price एक्शन कैसे देखते हैं। अब मैं आपको नेगेटिव divergence भी दिखाती हूँ। नेगेटिव divergence में हम क्या देखते हैं कि price जो है वो हायर हाई बना रहा है, हाई हायर हाई, और फिर वहां से रिवर्स करता है। और rsi लेटर से ये 70 के ऊपर है, तो पहला rsi 70 के ऊपर जा रहा है, फिर उसके साथ साथ नीचे आ रहा है, बाद में price बहुत जोर से ऊपर जाती है लेकिन rsi 70 के ऊपर नहीं जाती और वो वहां से घूम जाती है। मतलब rsi ने क्या बनाया, हाई और फिर लोअर हाई, दोनों ने डायरेक्शन चेंज किया, दोनों में डाइवर्जन आ गया। तो क्या हम इसी बात पे शॉर्ट कर देंगे? जी नहीं, हम price को भी तो देखेंगे। कभी-कभी क्या होता है, एक बहुत बार देखा गया है कि price जो है फिर से एक नया हाई बना लेती है और rsi फिर से एक लो पे ही रह जाता है, लेकिन price ने तो नया हाई बना के मेरा एसएल हिट करा दिया, rsi ने नया हाई नहीं बनाया। तो इसलिए जब तक price में एक्शन नहीं आए तब तक मैं शॉर्ट नहीं करूंगी, या तब तक अगर कैश का स्टॉक है तो मैं उसमें प्रॉफिट बुक नहीं करूंगी। तो यही चीज अभी हम देखते हैं। देखिए सबसे पहले मैं यहाँ पे एक अच्छी चीज दिखाती हूँ, मजा आएगा। यहाँ पे तीन हाइज बने, राइट, लेकिन price ने एक्शन जो था वो दिया ही नहीं मुझे, राइट। तो जब price ने एक्शन ब्रेकडाउन दिया ही नहीं तो मैं इसे शॉर्ट कैसे करूं? divergence था लेकिन दिया क्या? नहीं दिया ना, तो मैं कैसे शॉर्ट कर दूं? price में divergence देखते ही शॉर्ट नहीं करती मैं। और ये तीसरा divergence दिया, तीसरा divergence के साथ में जो ब्रेकडाउन आया, बेयर सैश कैंडल आई और उसके साथ में ब्रेकडाउन आया, तो ये कैंडल चलो हम इग्नोर कर देते हैं, लेकिन ये कैंडल विथ ओपन हाई और ओपन हाई के साथ में, ओपन हाई आप यहाँ पे देखिए तो ओपन और हाई, ओपन हाई के साथ में इसने जो तोड़ा है और फिर कहाँ से स्टार्ट किया है तोड़ना, 5210 से लेके, और अगर मैं पकड़ूँ 47 अप्रोक्सीमेटली आठ दस टका, पाँच टका से सात टका मिल जाता है करीब करीब हफ्ते दस दिन में। तो one two three four five six seven eight nine ten, ten trading days में मिल गया ना करीब करीब पाँच चार पाँच सौ रुपये, बहुत होता है। अगर नहीं मिले निकल जाना चाहिए। तो एफ एंड ओ स्टॉक्स में ऐसी सिचुएशन में पुट्स भी खरीद सकते हैं। यहाँ पे आपको शॉर्ट बिल्टअप भी दिखा होगा विथ ओपन हाई। जैसा मैंने आपको बताया कि मैंने टेक्निकल की एनालिसिस का डिटेल सात आठ घंटे का कोर्स upsurge.club में नॉमिनल रेट पे किया है। यहाँ पे तो मैं बहुत छोटी-छोटी चीज़ें दिखा रही हूँ, वहाँ पे मैंने इन डेप्थ में पूरा सिखाया है। मैं ये छोटे-छोटे ट्रिक्स आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, मेरे एक्सपीरियंसेस आपके साथ शेयर करती हूँ, मुझे बड़ा मज़ा आता है। मैं ऐसा मानती हूँ कि आप लोग को भी मज़ा आता होगा ये सब चीज़ें देखने में। सब लोग सब चीज़ जानते हैं, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ चीज़ें एक छोटी से छोटी, बारीक से बारीक चीज़ भी कभी हमें नहीं पता होती है और वही हमारा काम फाइन ट्यून कर जाती है। मुझे काफ़ी मज़ा आया ये सिखाने में और आपको भी मज़ा आया होगा सीखने में। Thank you.